बिसमिल्लाई रख्मान रहीम, السلام अलेकुम जी आज मैं बहुती डिफरंट रेस्पी लेके आए हूं जो है क्रीमी चीजी पास्ता तो ये है जी वाइट सोस पास्ता तो ये बहुती मजे का बना था तो चलिए आएजे बहुत मज़ेदार क्रीमी यमी पास्ता बनाना शुरू करते हैं शुरू करने से पहले दवा करती हूं लपाक सब की तमाम मुश्किलें परिशानिया दूर करें और सब को अपने ही जुमान में रखें आमिन सुमामिन और अगर आप लोग उन्हें मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर तो चलिए आएंगे बहुत मज़ेदार वाइट सॉस पास्टा बनाना शुरू करते हैं आने के लिए आपने सबसे पहले चिकन को मेरिनेट करना है तो यहाँ पर मैंने बॉनलेस चिकन लिया है तकरीबन एक पाउ तो इसको मैंने अच्छे तरीके से वाश कर लिया था उसके बाद आपने इसके अंदर डालना है वन टेबल स्पून फुल भरके सिरका आप चाहें तो फ्रेश लेमन का जूस भी आड़ कर सकते हैं उसके बाद इसके अंदर टू टेबल स्पून आपने सोया सो से अड़ करना है साथ ही आपने इसके अंदर वन टी स्पून नमक शामिल करना है हाफ टी स्पून पिस्यूवी काली मिर्चे वन टीस्पून आपने इसके अंदर चिली फ्लिक्स यानि के कुट्यूवी लाल मिर्चे इस्तामाल करनी है कुट्यूवी लाल मिर्च का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पास्ते में तो यह आपने skip नहीं करना लाजमी use करनी है कुट्टिवी लाल मिर्स तो अब आपने इसको अच्छा तरीके से mix करना है उसके बाद आपने इसको तकरीबन एक घंटे के लिए marinate होने देना है तो अगर आपके पस कम टाइम है तो आप इसको आदा घंटा भी रख सकते हैं उसके बाद यहाँ पर मैंने चूले पे एक मतलब sauce pan में पानी रखा है उसके अंदर मैंने 1 tablespoon full भरके नमक शामिल किया है साथ ही 1 tablespoon आपने इसके अंदर cooking oil शामिल कर देना है cooking oil से यह होता है कि यह जो हमारा पानी एकदम से boil होके बाहर गिरता है यह नहीं गिरेगा तो यह देख सकते हैं आप अब यहाँ पे मैंने एक packet पास्ते का लिया है आप पास्ता किसी भी shape का और किसी भी तरह का ले सकते हैं तो पास्ते को आपने cook करना है cook इतना करना है हम किसी भी चुरी या फिर चमत से इसको दबाएं तो यह तूट जाए तो आपने इसको इससे ज्यादा cook नहीं करना नहीं तो ये पास्ते का बिल्कुल हल्वा सा बन जाएगा तो ये बहुत ज्यादा आपने इसको cook नहीं करना, ये देख सकते हैं आपने इतना ही cook करना है, अब इसका पानी जो है वो drain out कर देना है और आपने इसको एक से दो पानी, थंडे पानी से आपने इसको wash करना है, दो से तीन पानी तो इसके उपर जितना भी यह चिप चिपा जो स्टार्च होता है वो रिमूव हो जाता है और यह आपस में चिपकता नहीं है पास्ता इसलिए इसको ठंडे पानी से वाश करना ज़रूरी है तो अब यहां पर मैंने जो मेरिनेट किया था चिकन उसको कुक कर लूँगी तो चूले पर मैंने एक पैन रखा है उसके अंदर मैं तकरीबन वान टेबले स्पून कुकिंग ओल शामिल कर दूँगी ज्यादा ओल की जरूरत नहीं है हमने जो चिकन है उसको फ्राइर नहीं कर ना बस उसको स्टीम करना है और इसके अंदर ये वान टेबले स्पून ही ओल शामिल कर रही हूं अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन है तो वान टेबले स्पून ओल की भी जरूरत नहीं है इसमें तो अब यह जो मेरिनेट किया हुआ चिकन था मैंने इसको पैन में डाल द देगेगा तो अब यह चिकन जो है उपर से कवर करने से बहुत ज्यादा पानी छोड़ देगा तो जब पानी इसका बिल्कुल ड्राय हो जाए तो आपने इसको चूले से हटा देना है यह देखे कितना जबर्दस्त हमारा चिकन जो है वो को को हो चुका है तो अब आपने इसका पास्ते का सौस तियार करना है यह यानि के वाइट सौस तियार करना है तो वाइट सौस तियार करने के लिए मैंने चूले पे पैन रखा है उसके अंदर मैं फिर से वन डेबले स्पून कुकिंग ओल शामिल करूँगी तो इसमें आप बटर का इस्तमाल कर सकते हैं बटर इस्तमाल करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है पास्ते का तो मेरे पास बटर नहीं था इसलिए मैं कुकिंग ओल का इस्तमाल कर रही हूं तो साथ ही आपने इसके अंदर 1 टी स्पून फुल भरके चॉप की और लसन एड़ करना है और लसन को हलका सा आपने गोल्डन करना है ज्यादा नहीं तो बहुत ज्यादा आपने इसको ब्राउन नहीं करना नहीं तो लसन की जो खुश्बू और टेस्ट है वो चेंज हो जाएगा अब आपने इसके अंदर 2 टेबल स्पून मैदे का इस्तमाल करना है तो मैदा आपने एक एक करके डालना है चमच पहले मैंने वन टेबल स्पून डाला है इसको हलका सा भूनूंगी एक साथ आपने दो चमच नहीं एड करना तो एक साथ अगर आप मैदा एड करतेंगे तो वो उसकी जो गुटलियां वो बन जाएंगी और बहुत ज्यादा वो अजीब सा हो जाएगा तो फिर उसको मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा तो इस तरह से आपने एक चमच डाल के उसको हलका सा भून लेना है उसके बाद आपने दूसरा चमच एड करना है तो ये देखे एक चमच डाल के मैंने इसको भून लिया था तो मैदे को प्राउन करने से यह होता है इसके अंदर जो कचा कचा टेस्ट होता है वो नहीं आता तो हमारा जो सोस है वो बहुत ही मजे का बनता है तो ये देखे मैदा जो ब्राउन हो चुका है अंदर लसन भी बहुत ही अच्छा हो गया है अब आपने इसके अंदर फुल भर के एक गिलास मिल्क एड़ करना है तो ये फुल क्रीम दूद है तो दूद डाल के आपने इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है और इसको तकरीबन पांच मिनट के लिए आपने पका लेना है मीडियम फ्लेम पे तो अगर आपको लगे ये बहुत ज्यादा थिक हो गया तो आप इसके अंदर थोड़ा सा दूद और आड़ कर सकते हैं वन टीज्पून आपने इसके अंदर नमक एड़ करना है वन टीज्पून ही पिस्वी काली मिर्चे तो नमक और काली मिर्चे डाल के इसको आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है तो ये मिक्स हो चुका है ये कुक भी हो चुका है अच्छे तरीके से मैदा जो है उसकी बिल्कुल भी कच्ची कच्ची मतलब टेस्ट नहीं आ रहा मैंने इसको चक्खा था अब आपने यहाँ पे 200 ml यानि के 200 ग्रेम शामिल करनी है फ्रेश क्रीम आप कोई भी ले सकते हैं मिल्क पैक की या कोई भी ले सकते हैं आलपर्स की भी तो ये इजी लिए आपको मार्किट से मिल जाएगी तो क्रीम डाल के इसको आपने अच्छा तरीके से मिक्स करना है मजीद बहुत ज्यादा आपने इसको कुक नहीं करना तो ये देखें क्रीम डाल के मैंने इसको अच्छा तरीके से मिक्स कर लिया है अब यहां पे मैंने हाफ कप मुजरेला चीज ली है तो यह देख सकते हैं कितनी इसकी अच्छी यह एक लेर सी बन रही है बहुत ही जबरदस्त रिबन की तरह अब आपने इस सोस को पास्टे के उपर पोर करना यानि के एड़ करना है तो अगर आपको लगे यह बहुत ज्यादा सोस जो है वो थिक हो चुका है तो आपने इसके इसके अंदर दूद अंधर करना है तो मैंने इसके अंदर इसके पास्टा के उपर जब इसको डाला था तो यह मुझे बहुत ठीक लग रहा था इसलिए मैं इसके अंदर थोड़ा सथोड़ा और add किया था तो आपको अगर जितना भी इसको रखना है मतलब juicy जितना भी वो जो थोड़ा सा था एक पार्ट जहां पर मैंने दूद एड़ किया था अब यहां पर मैंने जी जो कुक्कियोवा चिकन था वो एड़ कर दिया और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है आपने तो बहुत ही अच्छे से आपने मिक्स करना है तो ये देखे जी बहुत ही जबरदस्ट बहुत ही यम्मी और डिलिशिस हमारा पास्ता रेडी है आप इसको किसी भी दावत किसी भी फॉंक्शन पे तियार कर सकते हैं बहुत ही मज़े का लगता है तो लीजिए बहुत बहुत क्रीमी बहुत चीजी हमारा पास्ता त्यार है वाइट सॉस तो जरूर ट्राइ कीजेगा रेस्पी पसंद आए तो अपने दोस्तों साथ शेयर कीजेगा और कमेंट सेक्शन में बताएंगे का कि आपको ये रेस्पी कैसी लगी अलाहफेज